कब स्वरज निकलेगा जिनार की बोसीदश शाख पर एक अंधा कबुतर पिछले साड़े तीन सो साल से मुंतजिर है जिनार की बोसीदश शाख पर एक अंधा कबुतर पिछले साड़े तीन सो साल से मुंतजिर है कब वो सूरज निकलेगा जिसकी रूप पहली किरन उसे अंखियारा कर दे जिनार की बोसीदश शाख पर एक अंधा कबुतर पिछले साड़े तीन सो साल से मुंतजिर है कब वो सूरज निकलेगा जिसकी रूप पहली किरन उसे अंखियारा कर दे हवाज जोर से चल रही है तेरे यासमीनी बदन पर मेरे बेशुमार बोसू के अंगिरत पे रंग निशान हवाज जोर से चल रही है तेरे यासमीनी बदन पर मेरे बेशुमार बोसू के अंगिरत पे रंग निशान और मैं सोच रहा हूँ और मैं सोच रहा हूँ हाथू में गुलदस्ते सर पकड़े हुए कब तु आएगी लहराते हुए जुलफू की लटे जीन्स और टॉप में जलबते तेरे जिस्म के मुद्नासिबासा हूँ और हुचू में आशका जिनें तुने कभी एक नजर भी देखा नहीं तेरे घर का तवाफ करते हुए है और मेरे वरके दिल पर तेरे यादों की रोशन लकीर और मेरे वरके दिल पर तेरे यादों की रोशन लकीर रात के उजले साए में आस्मान जब असखम अपना खोलता है शहर की सड़कों पर बाल खोले बैन करती बेवावों का जरूस आस्मान की तरफ उठे नन्न्ने हाथ यतीम बच्चों के अपने बापू की कबरों का पता पूछते हैं वो जो घर से निकले थे अस्पाटा के ज्यालों की तरह कौन सी वादी में खो गए हैं क्या लापता हो गए हैं क्या लापता हो गए हैं और तुम बाजन तैना के आखरी फर्मारवा की बेटी अपनी हैरा हैरा हांकों से मुझ में क्या डूंड रही हो मुझ मैं क्या डूंड रही हो क्यूं मुसलसल तक रही हो मुझ को क्या तोल रही हो मैं वो शहजादा नहीं जो सुरज की साथ घोलू वाली गाड़ी में मैं वो शहजादा नहीं जो सुरज की साथ घोलू वाली गाड़ी में तुम को लेने आएगा और काइनात की मलका बना देगा नहीं मैं वो नहीं मैं महाद से लोटता हुआ एक निस्फतन सिपाही शिकस्त इस्तखा समेटे अपने तूटे हुए रकीदे को सीने से लगाकर यख जदा वादी के मुझमित दरिया के किनारे सोच रहा हूँ कब इस वादी में गरफ पोश पहाडूं के पीछे से सुरज निकलेगा कब हर्याली चाएगी कब सावन भिम जिम भरसेगा कब वो दिन आएगा कि अराओगी कर्सुन से लादी की रचिते थादी के मुझमित खादी झाल झाल